नमस्कार साथियों, वंदे मातरम। बात करेंगे दोस्तों चिकित्सा विभाग की आठ बड़ी भर्तियों को लेकर के इस वीडियो में काफ़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। दोस्तों आपके सभी सवालों के जवाब है जो इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। लगातार हमें कमेंट्स मिल रहे हैं। जब ये दो लिस्टें जो है जारी हुई है उसके बाद करीब करीब 400 के आसपास जो है हमें कमेंट्स देखने को मिले हैं और उन सभी कमेंट्स के जो जवाब है आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएंगे। सबसे पहले जो है हमें कमेंट्स मिल रहा है कि सर होल्ड वालों को फिर से होल्ड क्यों रखा गया है, कॉलेज होल्ड वालों को फिर से होल्ड क्यों रखा गया है, सर बोनस अंक का मामला क्या है, सर सीएचए को बोनस मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, सर ईसीजी की जो है लिस्ट कब तक जारी होगी, सर कट ऑफ क्यों बढ़ गई, सर क्या एएनएम व एनओ व LT की भी कट ऑफ बढ़ेगी या कम होगी। और इसी के अलावा दोस्तों बताना चाहेंगे आप सभी के जो कि जो LT एएनएम व nursing ऑफिसर के जो है जो अनुभव सत्यापन की जो है तारीख कब तक जो है जारी होगी। और इसी के अलावा होल्ड वालों का क्या इशू रहा, किस कारण से जो है होल्ड फिर से रख दिया गया है, और जो बाहरी राज्यों का सत्यापन है उनकी उनका नाम सूची में क्यों नहीं जोड़ा गया है, और सर किसकी कट ऑफ कम रहेगी, कितनी कम जाएगी कट ऑफ, कितनी बढ़ेगी कट ऑफ, इन सभी सवालों के जवाब जो है आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाले हैं कि एएनएम वालों की कट ऑफ कम, एएनएम की कम रहेगी या ज़्यादा रहेगी, एनओ की कम रहेगी या ज़्यादा रहेगी, LT की कम रहेगी या ज़्यादा रहेगी, इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले साथियों हम आपको बताना चाहेंगे कि कल हमने आपको वीडियो बना करके जानकारी दी थी कि सोमवार तक जो है आपकी लिस्ट जारी हो जाएगी और रविवार को ही आपकी जो है लिस्ट जारी हो चुकी थी देर रात को, और कल यानी मंगलवार को जो है अब ईसीजी की जो है लिस्ट जारी हो जाएगी। तो ईसीजी वालों के लिए बड़ी खुशखबरी जो है आने वाली है। और दंत और नेत्र वालों को मैं हमारे चैनल के माध्यम से बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहूँगा। और इसी के अलावा दोस्तों अब बात करें कि होल्ड वालों को फिर से होल्ड क्यों रखा गया। आपका पहला सवाल है कि होल्ड वालों को फिर से होल्ड क्यों रखा गया। तो साथियों होल्ड वालों को फिर से होल्ड रखने का एक ही कारण है कि जो बाहर जो टीमें गई थी उन्होंने कॉलेज व संबंधित जिन जो भी संस्थान थी उनके रिकॉर्ड उन्हें नहीं मिल पाए, ये इश्यू आ रहा था। इस कारण से जो है होल्ड वालों को होल्ड रखा गया है, यानी कि उनकी जांच नहीं हो पाई है, उनको होल्ड में इसीलिए रखा गया है। उनको बाद में जो है अंतिम चयन सूची में शामिल कर दिया जाएगा। समझ में आ गई बात आपकी।
होल्ड वालों का क्या होगा? होल्ड वालों का कुछ भी नहीं होगा। होल्ड वालों को जो है अंतिम चयन सूची में शामिल कर दिया जाएगा। बाहर की जो टीमें गई हुई है, जैसे ही वो टीमें आएगी, पूरा रिकॉर्ड जो है कॉलेज जो संस्था से लेके आएगी, तो उसके बाद में उनको जो है सूची में, चयन सूची में शामिल कर दिया जाएगा। अब इसी के अलावा दोस्तों हम बात करेंगे कि बोनस अंक का मामला क्या है सर। तो बोनस अंक का मामला बिल्कुल यथावत है। बोनस अंकों में कोई कुछ किंतु परंतु नहीं है, कोई कुछ भी बदलाव नहीं किया गया है। बोनस अंक मामला मामला जो है यथावत आपका रहने वाला है और कल तक आपकी ईसीजी की सूची भी जारी हो जाएगी। इसी के अलावा कट ऑफ क्यों बढ़ गई, तो बताना चाहेंगे कट ऑफ एएनएम की बढ़ेगी, चाहे कितनी भी बढ़े, क्योंकि एएनएम में परिवेदनाएं ज़्यादा है, होल्ड वाले कम है। एनओएलटी की कट ऑफ जो है घटेगी, क्योंकि उनमें जो है होल्ड वाले ज़्यादा है, यानी कि फर्जी जो है अभ्यर्थी ज़्यादा शामिल है। अगर सौ के आसपास भी अगर बाहर निकलते हैं तो कम से कम तीस या पॉइंट तीस या पॉइंट चालीस के आसपास जो है घट सकती है एनओएलटी की। समझ में आ रही है आप सभी को बात? इसी के अलावा आपका सवाल है जो कि LT व एएनएम व नर्सिंग ऑफिसर का अनुभव सत्यापन कब तक होगा, तो उनकी तारीख जो है अब जल्द ही आने वाली है। एक या दो दिन में जो है LT, एएनएम व नर्सिंग ऑफिसर की अनुभव सत्यापन की जो तारीख है वो जारी होने की पूर्ण संभावना है। हंड्रेड परसेंट उनकी जो है तारीख जारी हो जाएगी। और जो बाहर जो टीमें गई थी सत्यापन के लिए, जैसे जैसे उन सभी का फाइनल सूची में नाम जोड़ दिया जाएगा, टीमें आएगी उनका रिकॉर्ड बताएगी तो उनका फाइनल सूची में नाम जोड़ दिया जाएगा। जिनकी जांच नहीं हो पाई है उनको ही होल्ड में रखा गया है। अब बताना चाहेंगे कि होल्ड के कारण कम भी होगी, होल्ड वालों का क्या होगा, यानी होल्ड के कारण जो है कम भी होगी परसेंटेज। और ऐसे काफ़ी अभ्यर्थी हमने देखे हैं जो घर बैठे डिग्रियां लेने लेते हैं, अब उनकी खैर नहीं है, यानी कि जो फर्जी है वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट बाहर होंगे, उनकी अब खैर नहीं है। अब बात करेंगे कितनी कम जाएगी कट ऑफ और कितनी बढ़ेगी कट ऑफ। अगर हम बात करें तो नर्सिंग ऑफिसर और LT की जो है कट ऑफ कम जाएगी, चाहे कितनी भी कम जाए लेकिन उनकी कम जाएगी। अगर बढ़ेगी तो केवल और केवल एएनएम यानी एएनएम बहनों की कट ऑफ बढ़ सकती है, चाहे कितने भी पॉइंट में वो परसेंटेज बढ़े, लेकिन एएनएम बहनों की जो है कट ऑफ बढ़ेगी, चाहे कुछ भी बढ़े, क्योंकि एएनएम में होल्ड वाले कम है, परिवेदनाएं ज़्यादा है, तो परिवेदनाएं ज़्यादातर जो है स्वीकार की गई है और कुछ ही परिवेदनाएं हैं जो बाहर होगी, तो एएनएम की कुछ परसेंटेज तक जो है बढ़ सकती है। इसी के अलावा दोस्तों ये जो कट ऑफ है आपने देख ली होगी, ये जो कट ऑफ है ये नेत्र वालों, ये दंत टेक्नीशियन वालों की कट ऑफ है। यहाँ पे आप देख सकते हो, इसका पहले ही हमने जो है वीडियो आपको बना करके दे दिया था एनम दंत का और एनम ये नेत्र सहायक का। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे अलग अलग कट ऑफ यहाँ पे दिया गया है। सामान्य का ये रहा और महिला का ये रहा, विधवा और विवाह विच्छेद इनका कोई भी जो है कैंडिडेट नहीं मिला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर इनकी अड़तालीस है तो महिला की सैंतालीस है, अगर ओबीसी ये इकतालीस है तो महिला की छत्तीस है, अनुसूचित की यहाँ पे अड़तीस है तो यहाँ पे उनचालीस है। तो यहाँ पे देख सकते हो कट ऑफ जो है महिलाओं की कट ऑफ कम है और पुरुषों की कट ऑफ ज़्यादा है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो नेत्र सहायक वालों की अगर कट ऑफ की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो तिरपन तिरपन यानी बराबर है। और ओबीसी की बात करें तो ओबीसी की भी यहाँ पे करीब करीब बराबर सी यहाँ पे कट ऑफ आपको देखने को मिलेगी। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो चिकित्सा मंत्री ने क्या कुछ कहा है। दंत टेक्नीशियन और नेत्र सहायक की अंतिम चयन सूची जारी की जा चुकी है और ईसीजी कैडर की सूची भी आपको जल्द ही जारी हो जाएगी। चिकित्सा मंत्री के प्रयासों से भर्ती प्रक्रिया को जो है अब गति मिली है। यहाँ पे आप देख सकते हो पूरी पारदर्शिता के साथ भर्तियाँ पूरी की जाएगी। ये देखिए क्या कुछ कहना है चिकित्सा मंत्री का कि चिकित्सा विभाग द्वारा महाधिवक्ता की राय के अनुरूप भर्ती प्रक्रिया पर संवेदनशीलता, पूरी पारदर्शिता एवं मुस्तैदी के साथ काम किया जा रहा है। यानी कि आपकी जितनी जो भी ये आठ भर्तियां हैं इनको पूरी पारदर्शिता के साथ किया जाएगा, फर्जी एक भी इसमें शामिल नहीं किया जाएगा। इस भर्ती प्रक्रिया के पूर्ण होने से प्रदेश में स्वास्थ्य सेवाओं का ढांचा जो है मजबूत होगा। गांव-गांव ढाणी-ढाणी तक बेहतरीन स्वास्थ्य सेवाएं सुगमता मिलेगी। यहाँ पे आप देख सकते हो फर्स्ट इंडिया न्यूज़ का भी यहाँ पे ट्वीट किया गया था और ये पूरी जानकारी आप देख सकते हो, यहाँ पे पूरी जानकारी आपको मिल गई है। तो बताना चाहेंगे कि कट ऑफ दो दोस्तों कम भी होगी ज़्यादा भी होगी, यानी नर्सिंग ऑफिसर और LT इनकी जो है कट ऑफ कम होने के चांसेस ज़्यादा है और एएनएम बहनों के जो कट ऑफ है वो बढ़ने के चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि एएनएम में जो है परिवेदनाएँ ज़्यादा है तो परिवेदनाएँ काफ़ी स्वीकार की जाएगी। करीब करीब पाँच सात ऐसी परिवेदनाएँ होगी जो केवल अस्वीकार की जाएगी। इस कारण से जो है एएनएम की बढ़ सकती है और नर्सिंग ऑफिसर और LT की कट ऑफ जो है कम होगी। अब कितनी कम होगी तो दोस्तों उसका भी वीडियो हम आपके लिए जल्द ही लेके आएंगे और इन भर्तियों से संबंधित सारी जानकारी हमने आपको दे दी है। फिर भी अगर आपकी कोई समस्या रह जाती है तो आप हमें नीचे कमेंट्स कर सकते हैं, हम आपके हर एक कमेंट्स का जो है रिप्लाई अवश्य करेंगे। दोस्तों ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ थी, आपके सभी सवालों के जवाब हमने इस वीडियो के माध्यम से कवर किए हैं। बोनस अंक का जो मामला है यथावत रहेगा। बोनस अंक को लेकर के आप किंतु परंतु कुछ भी ना सोचे ना समझे, वही रहेगा।
ठीक है दोस्तों, ये कुछ जानकारियाँ थी। आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ईसीजी की जो चयन सूची है वो कल शाम तक जारी हो जाएगी। धन्यवाद साथियों, जय हिंद, जय भारत।